नमस्कार साथियों, मैं हूं अनुराग मिश्रा, आप लोगों का इस वीडियो क्लास में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। साथियों, हम लोग जो बात करने वाले हैं वो है वर्ल्ड ज्योग्राफी यानी कि विश्व का भूगोल के बारे में। और यहाँ पर जो बात करेंगे वो होगा विश्व के भूगोल में हम बात करने वाले हैं वो है रेशेदार फसलों के बारे में। चैप्टर नंबर 54 में बात करेंगे वो होगा रेशेदार फसलें। हम लोग नकदी फसलों के बारे में बात कर चुके हैं, खाद्यान्न के बारे में बात कर चुके हैं और पेय फसलों के बारे में बात कर चुके हैं। अब हम बात करने वाले हैं रेशेदार फसलों के बारे में। तो आइए एक नज़र डालते हैं रेशेदार फसलों में हम कौन-कौन सी फसलों के बारे में बात करने वाले हैं और कौन-कौन से इसमें तथ्यों को हम यहाँ पर जानने वाले हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले बात करेंगे रेशेदार फसलों में आती हैं प्रमुख जो फसलें हैं वो आ जाती हैं आपकी कपास, जूट और रेशम, यानी कि इसमें रेशे होते हैं ना, इसलिए। इसके बाद यहाँ पर फसल के लिए आदर्श भौगोलिक परिस्थितियों के बारे में बात करेंगे, यानी कि तापमान कितना होना चाहिए कपास के लिए, वर्षा कितनी होनी चाहिए कपास के लिए, मिट्टी कौन सी होनी चाहिए कपास के लिए, जूट के लिए तापमान कितना होना चाहिए, वर्षा कितनी होनी चाहिए, रे, रेशम के लिए तापमान कितना होना चाहिए, वर्षा कितनी होनी चाहिए, मिट्टी कौन सी आवश्यकता पड़ती है इनके लिए, ठीक है। इसके बाद उत्पादक क्षेत्रों के बारे में बात करेंगे, यानी कि कोई विशेष क्षेत्र है जहाँ पर कपास का बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है या फिर कोई बहुत जूट का उत्पादन करता है या फिर रेशम का उत्पादन करता है। इसके बाद यहाँ पर उत्पादक देशों के बारे में बात करेंगे, यानी कौन कौन सा देश जो है जूट का सबसे ज़्यादा उत्पादन करता है, नंबर वन पे कौन सा आता है, नंबर दो पे कौन सा आता है, नंबर तीन पे कौन सा आता है। इस तरह से कुछ प्रमुख ऐसे तथ्य हैं इनके बारे में यहाँ पर बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं आपका चैप्टर नंबर 55 के बारे में। चलिए बात करते हैं रेशेदार फसलों के बारे में। तो आइए समझते हैं विश्व की प्रमुख रेशेदार फसलें। सबसे पहले बात हम करेंगे उस वो होगा कपास के बारे में। तो आइए समझ लेते हैं, कपास को देख लेते हैं कैसे और कहाँ पर की जाती है, इसका उत्पादक देश कौन कौन से हैं प्रमुख, चाहिए देखते हैं। जो आपकी कपा, कपास है या कॉटन है, यह उष्ण क्षेत्र की फसल है, लेकिन इस समय इसे उपोष्ण क्षेत्र में भी उगाया जाता है, या हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि जो कपास है वह उष्ण क्षेत्र की फसल है, लेकिन इसे ज़्यादा कहाँ उगाया जाता है, उपोष्ण क्षेत्र में ज़्यादा उगाया जाता है। कपास की जो जन्मभूमि है वो मिस्र को माना जाता है, यानी कि अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है, उसको कहते हैं मिस्र या इजिप्ट, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है इजिप्ट, इसके यहाँ पर अगर इसके उत्तर में आप भूमध्य सागर देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं स्वेज की खाड़ी और लाल सागर, ठीक है, इस तरह से। तो चलिए समझते हैं आदर्श दशाओं के बारे में, यानी कि जो आपकी कपास की फसल है उसको किस तरह से कौन कौन सी दशाएं आवश्यक हैं। सबसे पहले तापमान की बात करते हैं, तो तापमान आपका आ, तापमान जो है कॉटन को या कहें कपास को 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में होना आवश्यक है, ठीक है। वर्षा की बात की जाए तो 50 से लेकर 100 सेंटीमीटर के बीच में वर्षा होना आवश्यक है। मिट्टी के बारे में अगर बात की जाए तो हल्की तथा उपजाऊ मिट्टी जिसमें चूना की मात्रा अधिक हो, इसके लिए काली मिट्टी भी सबसे अधिक अच्छी होती है। या हम ऐसे कह सकते हैं कि इसके लिए जो मिट्टी जरूरी होती है उसमें हल्की उपजाऊ मिट्टी हो जिसमें चूने की मात्रा हो। लेकिन अगर सबसे अच्छी मिट्टी की बात करी जाए या कहें सबसे अच्छी मिट्टी की बात की जाए, जो आती है आपकी काली मिट्टी, ठीक है, इसको हम रेगुर मिट्टी भी कह देते हैं, काली कपास मृदा भी हम इसको कहते हैं, काली मिट्टी को। चलिए समझते हैं आगे। जलवायु की बात की जाए तो तेज धूप इसके लिए बहुत ज़रूरी है ताकि जो रेशेदार रेशा है या कहें जो इसके वो फाइबर होते हैं वो कैसे बने, चमकदार तथा मजबूत बने। कम से कम 200 पाला रहित दिन होने चाहिए इसके लिए, ठीक है। चलिए और स्थिति देखते हैं। जो आपकी कपास की फसल है उसके लिए ये बात ज़रूरी है कि कपास जिस खेत में की जाती है या कहें कपास की फसल के बाद फसल का हेरफेर करना बहुत ज़रूरी है, या फिर हम उसमें बहुत सारी खाद डालें, क्योंकि जो कपास है जिस खेत में आप करते हैं उसमें कपास होने के बाद उसमें क्या होता है, उसकी जो उर्वरा शक्ति होती है या कहें उपजाऊपन होता है उस मिट्टी का या उस खेत का, वो बिल्कुल समाप्त हो जाती है या कम हो जाती है। इसलिए या तो बहुत सारी खाद डाली जाए या फिर कपास की जगह कोई दूसरी फसल की जाए और उस फसल के बाद कपास को दोबारा उगाया जाए, ठीक है। कपास की एक बात, एक खास बात यह भी है कि उष्ण क्षेत्र की फसल है, लेकिन इसको उपोष्ण या कहें, मैं फिर से बता दूं, मैंने बता क्या बताया, यह उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र की फसल है जो कि विषुवत रेखा पर सबसे अधिक गर्मी पड़ती है, उसके बाद भी इसको विषुवत रेखा पर नहीं उगाया जा सकता क्योंकि यहाँ पर वर्षा बहुत होती है। क्योंकि मैं आप लोगों को जब मैंने वर्षण के बारे में बताया था या मेघ के बारे में बताया था, वहाँ पर मैंने संवहन संवहनी वर्षा के बारे में बताया था। मैंने बताया था कि जो विषुवत रेखा है वहाँ पर बहुत अधिक तापमान सूर्य साल भर वहाँ पर लंबवत चमकता है, यानी कि सीधे सर पर चमकता है, और साल भर वहाँ पर क्या रहता है, तापमान उच्च रहता है। जब तापमान उच्च रहता है तो वहाँ पर क्या होता है कि जो समुद्री क्षेत्र है वहाँ पर क्या होता है, पानी बाष्प भी काफ़ी बनती है। जब बाष्प बनती है तो ठंडी जो होकर ऊपर जब बाष्प बनती है तो ऊपर पहुंचकर ठंडी हो जाती है, ठंडी होने के बाद संघनित होकर वहाँ पर क्या करती है, संवहनी वर्षा कर देती है। यह रोज का नियम है, यानी कि दोपहर के समय ये रोज होता है, करीब घंटे दो घंटे होने के बाद फिर शांत हो जाती है। तो ये सीधी सी बात है कि विषुवत रेखा पर कपास की खेती नहीं की जा सकती क्योंकि वहाँ वर्षा होती है तो इसके जो रेशे वगैरह हैं वो खत्म हो जाएंगे, भीग जाएंगे, ठीक है। चलिए, क्योंकि आप लोगों को पता है ना कि रजाई है, रजाई का की बनी होती है, कॉटन की या रुई की बनी होती है, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं अगर रजाई या रुई को भिगो दिया जाए तो कैसी हो जाएगी, एकदम लीथड़ और छीछड़ हो जाएगी ना। चलिए कपास की किस्मों के बारे में बात करते हैं। कपास जो है तीन प्रकार की होती है, मध्यम वो सॉरी लंबे रेशे की कपास, मध्यम रेशे की कपास और छोटे रेशे की कपास। चलिए देखते हैं, सबसे पहले बात करते हैं लंबे रेशे की कपास, ठीक है। इससे इसके रेशे की लंबाई चार सेंटीमीटर से लेकर साढ़े छः सेंटीमीटर तक हो सकती है। यह सबसे अच्छी किस्म की कपास है। इसको समुद्र द्वीपीय कपास भी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्योंकि ये जो कपास है यानी कि लंबे रेशे की कपास है, वह समुद्री जो जलवायु होती है वहाँ पर सबसे अच्छी तरह से उगाया जा सकता है। क्योंकि मैं फिर से बता देता हूँ, मैंने क्या बताया, इस कपास की इस किस्म को लंबे वो सॉरी समुद्री द्वीपी कपास भी कहते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं समुद्र द्वीपी कपास भी कहते हैं, क्योंकि यह किस्म केवल समुद्री जलवायु में ही अच्छे से उगाई जा सकती है। इसकी खेती खासकर यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और यहाँ पर अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है, क्या नाम है उसका, मिस्र, तो यूएसए और मिस्र में खासकर उगाई जाती है। दूसरा है मध्यम रेशे की कपास। इस रेशे की लंबाई दो ढाई सेंटीमीटर से लेकर चार सेंटीमीटर के बीच में हो सकती है। इसको या इसकी खेती मैक्सिको, पेरू तथा पूर्वी अफ्रीका में खूब अच्छी तरह से की जाती है। मैं दिखा देता हूँ, ये है उत्तरी अमेरिका। उत्तरी अमेरिका का यहाँ पर एक देश देख सकते हैं मैक्सिको, मैक्सिको यहाँ पर है पेरू, मैक्सिको, पेरू तथा ये पूर्वी अफ्रीका वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर अच्छी खासी कपास की खेती होती है। ठीक है, चलिए इसके बाद बात करते हैं छोटे रेशे की कपास। छोटे रेशे की जो कपास होती है इसे भारतीय कपास भी कहते हैं, क्योंकि इसकी जो कृषि होती है वो भारत में खासकर होती है। ठीक है, तो छोटे रेशे की कपास की बात अगर करें तो इसका रेशा जो होता है वो ढाई सेंटीमीटर से कम होता है। फिर से बोल दे रहा हूँ, इसका जो रेशे की जो लंबाई होती है वह ढाई सेंटीमीटर से कम होती है। इसकी खेती ब्राजील तथा भारत में की जाती है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं उत्पादक क्षेत्रों के बारे में बात कर लेते हैं। तो विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक देश जो है कपास का या कॉटन का, तो वो है चीन यानी कि चाइना। और उसके बाद कपास का यानी कि जो उसके बाद कपास का जो दूसरा निर्यातक वो सॉरी दूसरा उत्पादक देश है वह है भारत। और तीसरे नंबर पर जो आता है वो आता है यूएसए। फिर से बता देता हूँ कि विश्व का सबसे बड़ा उत्पादक देश चीन है। उसके बाद भी चीन क्या करता है, उसका निर्यात नहीं करता, यानी कि वहाँ की खुद की खपत है काफ़ी, इसलिए वो कपास को किसी दूसरे देश में नहीं बेचता। तो कपास का सबसे बड़ा निर्यातक की देश की अगर बात की जाए यानी कि विदेशों में भेजने वाले की बात की जाए तो वो है आपका यूएसए। तो यूएसए जो है ये विदेश विदेशों में क्या करता है, निर्यात करता है, दूसरे देशों में भेजता है, क्योंकि जो यहाँ पर कैसे कपास होती है, लंबे रेशे की कपास यहाँ पर उगाई जाती है जो कि सबसे अच्छी मानी जाती है, इसलिए इसकी आवश्यकता अन्य देशों को पड़ती है। जहाँ पर मध्यम की या फिर छोटे रेशे की कपास उगाई जाती है वो वहाँ पर क्या करते हैं, ये निर्यात करते हैं, वहाँ उन देशों में भेज देते हैं। अन्य निर्यातक देशों के बारे में बात की जाए तो आपका मिस्र है, क्योंकि मिस्र में भी आपका लंबे रेशे की कपास होती है। आपका ब्राजील है, ब्राजील यहाँ पर देख सकते हैं दक्षिण अमेरिका का देश है। पाकिस्तान एशिया का देश है, यहाँ पर आप देख सकते हैं पाकिस्तान, ठीक है। और यहाँ पर अफ्रीका का एक और देश है, इसको हम कहते हैं युगांडा, जो कि पूर्वी क्षेत्र में पड़ता है। ठीक, भारत भी लंबे रेशे का आयात करता है, ना कि निर्यात, क्योंकि मैंने बताया था भारत में छोटे छोटे रेशों की कपास उगती है। ठीक है, तो भारत को जरूरत पड़ती है लंबे रेशे की, जो कि सबसे बेस्ट होती है, इसके लिए उसका क्या करता है, आयात करता है, यानी विदेशों से मंगाता है। चलिए कपास हो गई, आगे बात करते हैं।
जूट के बारे में बात कर लेते हैं। जूट को हम पटसन भी कहते हैं, पटसन, और गांव में इसको सन भी बोलते हैं। सन की रस्सी सुनी है ना आपने, तो वो सन की रस्सी बोली जाती है जूट। ठीक, चलिए देखते हैं। जूट जो है उष्ण तथा आर्द्र, उष्ण तथा आर्द्र जलवायु की फसल है, यानी कि हॉट एंड ह्यूमिड, आर्द्र होती है जिस क्षेत्र में नमी अधिक हो। कैसी है जूट? उष्ण तथा आर्द्र जलवायु की फसल है। इसकी कृषि में दक्षिण एशिया को एकाधिकार प्राप्त है, यानी कि एकाधिकार का मतलब होता है दक्षिण एशिया के अलावा और कहीं पर इसको नहीं उगाया जाता, यानी कि सारा का सारा जो उगाया जाता है ये दक्षिण एशिया वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर उगाया जाता है। तो आइए देखते हैं आदर्श दशाओं के बारे में बात करते हैं। तो जूट के लिए जो आदर्श दशा है वह तापमान कितना होना चाहिए? 25 डिग्री सेल्सियस से अधिक होना चाहिए, यानी कि गर्म होना चाहिए। और वर्षा की बात की जाए तो 175 डिग्री सेंटीमीटर से अधिक वर्षा होनी चाहिए, ये आवश्यक है। ठीक है, मिट्टी की बात की जाए तो जलोढ़ या कहें जलोढ़ या कहें खादर मिट्टी, या हम इसको कह सकते हैं नवीन जलोढ़ मिट्टी की आवश्यकता होती है। और डेल्टाई कांप मिट्टी इसके लिए बहुत अच्छी होती है। चलिए उत्पादक क्षेत्र के बारे में बात कर लेते हैं। उत्पादक क्षेत्र में अगर बात की जाए तो भारत में देख लेते हैं। भारत में आपका पश्चिम बंगाल, बिहार, असम, उड़ीसा तथा U.P, यानी कि उत्तर प्रदेश, बिहार, आपका पश्चिम बंगाल, असम और उड़ीसा, ये यहाँ के प्रमुख उत्पादक क्षेत्र हैं। यहाँ पर अच्छी खासी आपकी कपास उगाई, वो सॉरी जूट उगाई जाती है। दूसरे नंबर पर बात करते हैं, जूट के अंदर अंतर्गत सबसे अधिक क्षेत्र भी भारत में ही है, यानी कि जूट उगाया जाता है उसका सबसे अधिक क्षेत्रफल किसमें है? भारत में है। भारत तथा बांग्लादेश तथा चीन मिलकर, भारत यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ, भारत, बांग्लादेश और चीन मिलकर पूरे विश्व का 95% जूट का जूट का उत्पादन करते हैं। मैंने बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि दक्षिण एशिया और यहाँ जो क्षेत्र है इसको एकाधिकार प्राप्त है। ठीक है, जूट का सबसे जूट का सबसे बड़ा या कहें सबसे अधिक निर्यात करने वाला जो देश है वह है बांग्लादेश, यानी कि बाहर भेजने वाला देश। दूसरे क्षेत्रों के छोटा सा देश है, ज़्यादा इस्तेमाल वो ज़्यादा उगा ली जाती है जूट वगैरह। वहाँ पर स्थिति, भौगोलिक स्थिति भी ऐसी है कि जूट की अच्छी खासी खेती की जाए तो ये दूसरे देशों में अच्छा खासा निर्यात कर देता है। ठीक है, बात करते हैं उत्पादक देश। नंबर वन पर है आपका भारत उत्पादन करने में, नंबर दो पर है बांग्लादेश उत्पादन करने में, नंबर तीन पर कौन आता है? चीन। चलिए इतना काफी है। तीसरा देखते हैं रेशम। रेशेदार फसल फसल है ये आपकी रेशम फसल का एक तरह से आप कृषि बोल सकते हैं इसको। आइए समझते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं ये कीड़े हैं जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जूम करके दिखा देता हूँ। ये आपका जिससे कपास वो सॉरी रेशम निकलती है वो कीड़ा होता है जो कि सादा सीधे सीधे प्रोटीन का बना होता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से शहतूत के पेड़ पर उगाए जाते हैं, ये इस तरह से होता है। एग है यहाँ पर देख सकते हैं ये अंडा, और ये, ये मतलब जो कपा जो रेशम के जो कीट होते हैं उनका अंडा। उसके बाद लार्वा अंडे से बाहर निकलता है लार्वा। लार्वा जो होता है वो अपने आप को कोकून में बंद कर लेता है और उनको कोकून जो होता है उसको क्या करते हैं, बन निकालते हैं उससे। तो आइए समझते हैं इसको। रेशम की उत्पत्ति सबसे पहले चीन में हुई मानी जाती है। रेशम एक प्रकार के कीड़े से प्राप्त होता है जिसको जिंदा रहने के लिए 16 डिग्री सेल्सियस तापमान बहुत ज़रूरी होती है। वैसे इसकी कहानी में अंदाजे से लगाया हो सकता है कि जैसे मान लीजिए जो चीनी वगैरह लोग हैं क्या करते होंगे, अभी इनका पता कैसे चला कि भैया इसमें से रेशम निकलता है। अब चीनी जो लोग होते हैं यानी कि जो चाइना के लोग होते हैं वो सब खा लेते हैं, कीड़े मकोड़े, सांप, बिच्छू, कांतर और जितने तरह के कीड़े मकोड़े होते हैं उनकी सबकी सब्जी बना लेते हैं, एकदम भुजिया, सांप की भुजिया बताते हैं, सुना जाता है, ये ये मजाक नहीं कर रहा मैं, रियलिटी है। वहाँ पर सांप वगैरह आराम से भुर्जी बना बनू के खा लेते हैं। सांप के अंडे आए, आराम से फोड़ा फाड़ा और ऑमलेट बना ली। वहाँ पर जैसे चूहे वगैरह पकड़ लिए, ज़्यादा परेशान कर रहे चूहे, तो क्या करते हैं बच्चों को चूहे पकड़ पकड़ के उसमें चूहेदानी होती है ना उसमें डाल दिए और चूहे को एकदम ऐसे करके डुबो के उसमें बेसन में चूहे की पकौड़ी बनवा दी। कहीं चूहे जैसे बच्चा दे देते हैं तो वो क्या करते हैं, ज़्यादा बच्चे आ जाते हैं ना चूहे के, तो क्या करते हैं पड़ोस वड़ोस में गिफ्ट करवा देते हैं, लीजिए सर आप इसके वो बना लीजिए। इसी तरह से इसकी खोज हुई। जैसे कि आपका ये जो कोकून है, जो जो आपका कीट है, ये ये गलती से क्या हुआ था कि जो आपके एक महाराज थे, बहुत पुराने ज़माने की बात है चाइना की, तो राजा महाराजा थे, राजा महाराजा क्या कर रहे थे कि उनने क्या किया, चाय पी रहे थे वो ऐसे करके, तो चाय पी रहे थे, उसमें क्या हुआ, चाय में वो गिर गया। जब चाय में गिर गया तो क्या हुआ, चाय में गिरने के बाद उनने देखा यार ये क्या कीड़ा खाम खाम खा, उनने कोई फर्क नहीं पड़ता, मक्खी अक्खी हम लोगों के यहाँ गिर जाती तो हम चाय फेंक देते हैं। उनने देखा कीड़ा तो उन्हें लगा यार स्वाद आ गया यार चीज़ में कीड़ा गिर के, तो कीड़ा जब गिरा उनने जब स्वाद आ गया तो उनने उसका रस निकाल लिया, ऐसे करके निचोड़ लिया उसी में ही, और आनंद आया बहुत, उसका जूस जो कीड़े का निकला सारा। उसके बाद जूस निकलने के बाद उनने उसे कीड़े को चूसने था अंदर, जब चूसा तो उसमें यार धागा निकल रहे थे इस तरह से। जब उनने देखा यार धागा निकल रहे हैं, मतलब ये काल्पनिक कहानी नहीं, मैंने अपनी तरफ से थोड़ा इसमें जोड़ दिया है, उसमें धागा निकल रहे थे, उन्होंने देखा अरे ये क्या धागा, तो उनने क्या किया, जब ये धागा देखा बहुत मजबूत था, अच्छा लगा, उसका फिर क्या करने लगे ये लोग खेती करने लगे। कभी कभी क्या होता है कि जैसे ये एक और कहानी मैंने इसी में पढ़ी थी कि एक व्यक्ति थे, उन्हें खाने के लिए थोड़ी दिक्कत आ रही थी, उनने क्या किया, ये रेशम के कीट उनके पकड़ रहा है, रेशम के जो कीड़े होते हैं रेंग रहे थे, उनने पकड़ लिया और उनने सूप बना लिया। जब सूप बना लिया तो उसमें जब उनने निचोड़ा चाय की पत्ती के अंदर, उनने देखा यार ये धागे निकल रहे हैं। इस तरह से क्या हुआ, इसकी खोज हो गई थी, ये कोई वैज्ञानिकों के द्वारा नहीं की गई थी, वहीं ऐसे अंदाजे में हो गई थी। उसके बाद क्या हुआ, जब इसकी खोज कर ली चाइन चीन के लोगों ने, तो इस इस कीड़े को बहुत सालों तक छुपा के रखा, यानी कि रेशम का एकाधिकार सिर्फ और सिर्फ चीन को ही प्राप्त था, पुराने जमाने की बात है। इसलिए जब जिस क्षेत्र से ये रेशम ले जाया करते थे उसको सिल्क रूट या रेशम मार्ग कहते थे, क्योंकि रेशम सिर्फ इन्होंने बताया भी नहीं था, सालों करीब 400-500 सालों तक किसी को पता भी नहीं चलने दिया था कि रेशम बनता कैसे। चलिए आइए समझते हैं।
देखते हैं, रेशम विश्व का लगभग 80% रेशम रेशम का उत्पाद करने वाला जो क्षेत्र है उसको कहते हैं सॉरी पूर्वी तथा दक्षिण पूर्वी क्षेत्र। फिर से मैं बोल देता हूं, रेशम का 80% उत्पादन पूर्वी तथा दक्षिण पूर्वी एशिया से प्राप्त होता है, समझा गया, जिसमें जापान, चीन, इटली कच्चे रेशम के प्रमुख निर्यातक देश हैं। निर्यातक मतलब बाहर भेजने वाले देश कौन कौन से, मैं बता देता हूं। यहाँ पर जापान है, आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर है आपका चीन, यहाँ पर है आपका एक यूरोप में चले जाएंगे तो यहाँ पर चप्पल जैसी आकृति का एक देश है इटली, ठीक है। तो जापान, चीन, इटली कच्चे रेशम के प्रमुख निर्यातक हैं। इसके बाद यूएसए, भारत, फ्रांस, जर्मनी कच्चे रेशम के प्रमुख आयातक हैं। यानी कि निर्यात करने वाले देशों में कौन कौन से हैं, फिर से मैं बोल दे रहा हूं, जापान, चीन, इटली, ये विदेशों में भेजते हैं, जबकि अपने अंदर मंगाने वाले कौन कौन से हैं, आयात करने वाले, वो है भारत, यूएसए यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका, और आपका यहाँ पर एक देख सकते हैं देश जिसको हम कहते हैं फ्रांस, यूरोप का ही देश है फ्रांस, ये प्रमुख आयातक देश है किसके, कच्चे रेशम के, ठीक। उत्पादक देशों के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे नंबर वन पर आता है उत्पादन करने वालों में, तो वो है आपका चीन। नंबर दो पर आता है भारत, नंबर तीन पर आता है उज्बेकिस्तान। मैंने बताया था यहाँ पर कई सारे छोटे मोटे देश हैं, किर्गिस्तान, ये तान वो तान, और उज्बे उज्बेकिस्तान यहीं पर एक देश पड़ता है, ठीक है। चलिए तो समझ में आ गया ना, नंबर वन पर चीन, नंबर दो पर भारत और नंबर तीन पर आपका उज्बेकिस्तान। क्या किसमें, उत्पादन करने में, आयात वगैरह ये चीज अलग है, ठीक है। चलिए
चलिए साथियों, इस वीडियो में इतना ही रखते हैं। उम्मीद है आपको ये जो वीडियो हुए हैं वो पसंद आया होगा और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इसी तरह से आनंद लेते रहें। और आप लोगों को थोड़ी सी बात फिर से कहना चाहूँगा कि आप इस वीडियो का पूरा आनंद लेना चाहते हैं तो आप नोटबुक में नोट करना न भूलें, बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि अगर आप नहीं बनाएंगे नोट तो आपको पूरा लाभ नहीं मिल पाएगा। तो चलिए इसी के साथ विदा लेते हैं, अगली वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।